हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन. मैं हूं अर्पित और आज हमारी ancienthistory की 5th semester की क्लास है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे प्राचीन काल में विवाह प्रणाली को। ये आपका थर्ड ईयर का फर्स्ट पेपर है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अपना क्वेश्चन कि प्राचीन काल में विवाह प्रणाली के बारे में विस्तार से चर्चा करें। तो आपको विवाह प्रणाली के बारे में यहाँ पर बात करनी है, उसके बारे में बताना है, और अगर ये विस्तृत उत्तरीय है तो आपका आंसर चार पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो चलिए देखें। हिंदू धर्म में विवाह को पवित्र संस्कार माना गया है। ये सोलह प्रमुख संस्कारों में से एक है। आपने पिछला जो वीडियो पढ़ा था, सोलह संस्कारों वाला जो वीडियो बनाया था हमने, अगर आपने उसको देखा हो तो उसमें विवाह संस्कार भी एक था। तो ये सोलह प्रमुख संस्कारों में से एक है, जिसके विधि व विधान के अलावा शास्त्रों में आठ प्रकार भी बताए गए हैं। यानी कि विवाह जो है वो आठ प्रकार का होता है। विवाह के ये प्रकार ब्रह्म, दैव, आर्ष, प्रजापत्य, असुर, गंधर्व, राक्षस व पैशाच हैं। इनमें ब्रह्म विवाह को सबसे अच्छा माना गया है। भविष्य पुराण सहित कई धर्मशास्त्रों में विवाह की रीति व नीति के बारे में बताया गया है। उनमें बताए गए विवाह के आठ प्रकार इस तरह से समझे जा सकते हैं। तो हम इसको एक एक करके डिस्कस करेंगे कि हिंदू धर्म में विवाह के जो आठ प्रकार हैं, तो उसमें जो सबसे पहला है ब्रह्म विवाह। अच्छे शील स्वभाव व उत्तम कुल के वर से कन्या का विवाह उसकी सहमति व वैदिक रीति से करना ब्रह्म विवाह कहलाता है। यानी कि कन्या की सहमति भी लेना जरूरी है और अच्छा वर होना चाहिए। तो इस तरीके का विवाह जो है अगर वैदिक रीति से किया जाएगा तभी उसे ब्रह्म विवाह कहेंगे। यही सबसे अच्छा विवाह माना जाता है। इसमें वर व वधु से किसी तरह की जबरदस्ती नहीं होती। कुल व गोत्र का विशेष ध्यान रखकर ये विवाह शुभ मुहूर्त में किया जाता है। तो ये था ब्रह्म विवाह। दूसरा है देव विवाह। यज्ञ में सही प्रकार से कर्म करते हुए ऋत्विज को अलंकृत कर कन्या देने को देव विवाह कहते हैं। कन्या की सहमति से इस विवाह में उसे किसी उद्देश्य, सेवा, धार्मिक कार्य या मूल्य के रूप में वर को सौंपा जाता है। तो ये हो गया आपका देव विवाह। इसके बाद आता है आर्ष विवाह। धर्म के लिए वर से एक या दो जोड़े गाय व बैल को लेकर कन्या को पूरे विधि विधान से उसे सौंपना आर्ष विवाह कहलाता है। यह ऋषि विवाह से संबंध रखता है। तो देखिए इसमें क्या हो रहा है कि जो वर है उससे जो है गाय या बैल लिए जा रहे हैं और फिर उसे कन्या दी जा रही है।
अगला है प्रजापत्य विवाह। पूजन के बाद पिता ये कहते हुए कन्यादान करे कि तुम दोनों एक साथ गृहस्थ धर्म का पालन करो तो ये विवाह प्रजापत्य विवाह कहलाता है। याज्ञवल्क्य के अनुसार इस विवाह से उत्पन्न संतान अपनी पीढ़ियों को पवित्र करने वाली होती है। पांचवा है असुर विवाह। कन्या के पिता या परिवार को धन या अन्य संपत्ति देकर मनमर्जी से कन्या को ग्रहण करना आसुरी विवाह कहलाता है। इसमें कन्या की मर्ज़ी या न मर्ज़ी का ध्यान नहीं रखा जाता। तो इसमें होता क्या है कि वह किसी कन्या को अगर पसंद करता है तो वो क्या करता है कि वो पैसे देता है उसके माता पिता को और उस संपत्ति के बदले में वो उस कन्या को प्राप्त कर लेता है। तो ये हुआ असुर विवाह, जो कि अच्छा नहीं माना जाता था। अगला है गांधर्व विवाह। कन्या व वर की आपसी इच्छा से जो विवाह होता है उसे गांधर्व विवाह कहते हैं। ये वर्तमान में प्रेम विवाह की तरह ही है। अगला है राक्षस विवाह। जब कन्या से मारपीट करते हुए उसका ज़बरदस्ती अपहरण कर उससे विवाह रचाया जाए तो वह राक्षस विवाह होता है। रावण ने सीता के साथ इसी तरह विवाह का प्रयास किया था। अगला है पैशाच विवाह। सोई हुई नशे में मतवाली मानसिक रूप से कमज़ोर कन्या को उसकी स्थिति का लाभ उठाकर ले जाना और फिर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाकर विवाह करना पैशाच विवाह कहलाता है। ये विवाह सबसे निम्न कोटि का बताया गया है। तो ये हो गए आठ तरीके के विवाह और अगले एपिसोड में या अगले वीडियो में हम लोग प्राचीन काल में महिलाओं की स्थिति के बारे में चर्चा करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.